दो तिन महीने के बाद अचानक से उस घर में एक बच्चे ने अपने अप सुसाइड कर लिया, रीजन किसी को नहीं पता, कोई अफेर था, नहीं था, कोई करजा था, नहीं था, कोई और बात थी, नहीं थी, क्यों सुसाइड करा, किसी को नहीं पता, ठाको जी ने दिखाया इनके घर में कुछ ऐसा है जो इनके घर के जितने भी पूरे कुल के जितने भी इस एज के लड़के है ना उनको ले कर जाएगी लोग शूट कर रहे हैं तो मैं बहुत ज़ादा अच्छा मैसूस कर रहा हूँ तो बात करते हैं टृषिला जी से कैसी आप बस कृपा ठाको जी की और आपके ओडियन्स पर भी तो मैं शुरू करते हैं कि हम बहुत छोटी छोटी जो गलतियां होती हैं जो हम लोग घर में कर देते हैं जिसका बहुत ज़ादा एस्टोलोजिकल प्रभाव अमारे उपर पढ़ता है जैसे अगर मैं एक्जाम्पल पूछू तो मंदिर से ही शुरू करते हैं हम लोग कि मंदिर में ऐसी क्या गलतियां होती हैं घर के मंदिर के अंदर जो कि हम लोग करते हैं और उसका गलत प्रभाव हमारे उपर पढ़ता है देखे पहली चीज यह है कि हम बहुत कम लोगों को यह समझ में आता है कि जो इश्वर है या इश्वर यह जो ताकत है इनको एक समय समय पर अपने भक्तों से उनका तप चाहिए, उनकी सेवा चाहिए, उनकी भक्ती चाहिए मंत्र चाहिए, पूजा चाहिए, सात्विक्ता चाहिए और शुद्धी गरण भी चाहिए इसके अंदर क्या होता है जैसे पंदरा दिन में एक महीने में देड़ महीने में लोग अपने घर के मंदिर की सफाई करते हैं ठाकुजी के वस्तर बदलते हैं टाइम नहीं है रोज नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसी कंडिशन में लोगों को ये पता ही नहीं होता कि इसके लिए भी क्या कोई समाधान है कि हम ऐसा अगर नहीं कर पा रहे हैं तो हम डेली ऐसा दो मिनिट लगा कर या पांच मिनिट लगा कर हम अपने पूरी दिन चरिया में से ऐसा क्या कर दे कि हमारी वो सेवा जो है वो पून हो जाए ठीक देखे आपने अकसर देखा होगा घरों के अंदर या तो लोग मूर्तियां रखते हैं या लोग तस्वीरे रखते हैं अधिकतर आपको घरों के अंदर तस्वीरे मिल जाएंगी और कई लोग ऐसे होते जैसे हमारा घर है आपको यहाँ पर सर्फ मूर्तियां ही मूर्तियां मिलेंगी जी आपको हमारे याँ तस्वीरे नहीं मिलेंगी मंदिर में बाहर आपको सब जगे ठाकुर जी मिलेंगे लेकिन मंदिर के अंदर हमारे याँ मूर्तियां ही इस्तापित है मूर्ती और तस्वीर रखने में भी एक बहुत बड़ा भेद है हाँ जी जो मूर्तियां रखते हैं उन्हें नित नियम से पूजा करना जरूरी होता है क्योंकि उनके अंदर प्राहर प्रतिश्टा होती है हाँ और जो बच्चे रेगुलर पूजा नहीं कर सकते हैं कि अगर्ति भी आप तस्वीर नहीं करते हैं तो भी आपको ऊसका दोष नहीं लगता ऊंच चैनल होता है मूर्ति में भी भगवान वेटाएं और तस्वीर में मूर्थी के अंदर बहुत जल्दी प्रांड जागरत हो जाते हैं और उनकी सेवा बहुत नियम से करनी पड़ती है अब मूर्थी में भी कई लोग क्या करते हैं देखें कहीं गए प्लास्टर आफ पैरिस की मूर्थी लाकर रख दी आजकल एक कोई चीज चल रही है जिसे मार पूजा करें नहीं करें फिर भी चल जाता है लेकिन अगर आपने पंच धातू की पीतल की मार्बल की या लकडी की मूर्तियां आपने यहां रख रकी हैं जैसे हमारे यह जगनाज जी हैं हमारे ठाकुजी जो हैं वो अस्ट धातू के हैं हमारी राधारानी जो हैं वो मार्ब कि है अगर हमने इनको विधीवद स्थापित कर दिया है तो फिर हमें इनका पूजन करना ही है regular basis पर आप रोजाना नहीं इस्तनान करा सकते या आप रोजाना इनको नहीं कवस्त्र चेंज कर सकते या कोई भी आपके साहद दिक्कत है घर में करने वाला कोई नहीं है, कई घरों में क्या होता है, बड़े बुजूर्ग छोड़ गए, हम उनकी सेवा कर रहे हैं, ठीक, पहले जमाने में क्या होता था, लोग छोटे-छोटे आकार के रखते थे, बड़ी-बड़ी मूर्तियां नहीं रखते थे, और वास्तु शास थोड़े से बड़े हैं, अगर किसी भी आपने पिछे से लाए हैं, परिवार से मिल गए हैं, या जो भी आपके पास हैं, आपने सेवा उठा रखें ठाकोजी के, अगर आप उनका नितनियम से कोई कारें नहीं कर पा रहें, अपने मंदिर की रोजाना सफाईयां नहीं कर पा रहें, तो आपको मंदिर में रोजाना गंगा जल का छड़काव जरूर करना चाहिए, ठीक है, पत्ते से या पुष्प से एक पुष्प ले लिजे गंगा जल के अंदर डाला और अच्छी से आपने छड़काव कर दिया, ये बहुत सरल तरीका है, अपने मंदिर के और को अपने मंदिर की शुद्धता को बनाए रखने का, जो हर घर के अंदर हम कर सकते हैं, और हमें करना भी चाहिए, उसका रीजन क्या है, कि देखिए हम पूनत है, 100% तो शुद्धिकरन देही नहीं सकते, कही न कहीं मनुष्य है, कभी न कभी कोई तो तुरूटी हो ही जात वो अपने आप में साकारत्मक उरजाओं को अपने अंदर अरजित करने लग जाता है, और जब आपके घर के रेंज में, जैसे ही कोई भी नाकारत्मक चीज आती है, वो अपनी साकारत्मक उरजा से उन चीजों को भाहर कर देता है, या दूर कर देता है, और उससे क्या होत कि आपको उस चीज का कोई हाम नहीं मिलता आपके घर में आसानी से कोई तंत्रमंत्र नहीं कर सकता आपके घर पर आसानी से दोश नहीं लग सकता अब मैं आपको बहुत छोट ऐसा एक चीज बताती हूं घर के अंदर जब आपस में रहने वालों के बीच में मन मुटाव खीक नहीं है या आपकी कुंडली के अंदर पित्र दोष है या कुल 2 जवंच दोष है इसी वजें से आपकी यह चीजे जागरित हो जरूर लगानी चाहिए ऐसा अगर आप करते हैं तो आपके घर में कितने भी कलेश हो वो दीरे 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 आपके समापत होते चले जाते हैं मैंने कई लोगों को ऑनलाइन ये कहते भी सुनाया कि घर में मंदिर होना ही नहीं चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए यह मुझे भी नहीं पता मैंने कई लोगों सुना तो मैंने सोचा आप से क्लारिफाइ करू कि क्या इसमें कोई प्रॉब्लम होती है आप हिंदू है ठीक आप हिंदू है आप बचपन से जब आप बड़े हो रहे होंगे आपकी मम्मी पापा ने आप सुना हुगा ओम जय यक दिशे कि मुझेगे माप अपिसे सब कुस मिल राया है रही से सब कुछ जागरित हो रहा है अले माभाप बचपन में सिख़ेड़ कि फीटा हमने जनम तो दे ढ़िया आपको लेकिन असली मााबाप जो है हम हिंदुओं के घर में आम बोली जाती है यह चीज और हर चीज में सब जगे हम सबसे पहला जो महत्वों मानते हैं वो हम अपने इश्वर का मानते हैं हम कोई भी पूजन गनेश पूजन के बिना करते ही निया प्रतम पूज्जे हम उनको मानते हैं अपने घर के अंदर सब जो भी हम अपने घर का कोई भी काम करते हम अपनी कुल देवी को प्रतम रखते हैं हम अपने कुल देवताओं को प्रतम रखते हैं हम अपने अरादे अपने इस्ट को प्रतम रखते हैं उनके बिना हम कोई कारे नहीं करते तो जब वो आपके माता-पिता तुल्ले हैं और म बॐत लोग कहते हैं, मैंने ठाकूर जी को दोस्त की तरह रख रखा है, मैं तो रहे हलो करता हूँ, मैं तो और जाके वोलता हूँ, और दोस्त, क्या हाल चाले, बौत लोग कोई। तो क्या आप अपने दोस्त के लिए अपने घर में कोई स्थान नहीं बना सकते आप भाई बहुत सारी लड़कियों को मैंने देखा है वो राखियां बनती है ठाकुर जी को गनेश जी को रक्षा बंदन पर राखियां बनती है ठीक है वो हमारे भाई हैं हमने उनको भाई खतम कर देना चाहते हैं यह वो बात करते हैं घर का मंदिर अलग तरह का होता है बाहर का मंदिर अलग तरह का होता है यह बात सच है कि पहले जो गाउं होते थे या जो शहर होते थे उसके अंदर एक कौमन मंदिर बना दिया जाता था और वो मंदिर कैसे बना दिया जाता थ उस घर से समय-शमय पर उस मंदिर में सेवा पानी ये समय- समय-पर वहां पर चड़ावा चड़ाया जाएगा वहां पर भोग लगाया जाएगा आर्ती में सारे लोग संप्लित होगों आपने शायद देखा हो आग नहीं तो कोई पुरानी मुवीज उठाकर देखिए, पुराने सीलर्स उठाकर देखिए, पूरा गाउं एक साथ खड़ा होता था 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 शाम की आर्ती में और आर्ती और सब अपने अपने घर से निकल के आते था, अर्ती का समय हो गया, बैंज आप पॉसिबल कैसे है, फिर तो अगर आव आस्तु शास्त्र की बात करें इस हिसाब से तो घर के आपके कमरों में टॉलेट बात्रूम नहीं होना चाहिए, सबसे पहले वो हटाईए, वो सबसे बड़ा दोश है आपके घर का, सबसे पहले वो हटाईए, फिर बात मंदिर पर करिये, एक चीज पर टिपड़ी मत करिये, टिपड़ी उन चीजों पर जो आप जड़ से खतम कर सकते हैं, फिर तो आपको इस फ्लैट सिस्टम में रहना ही नीचे, बिल्डर को बूले, फ्लैट सिस्टम मत बनाएए, सरकार को बोलिया हमें सब को जमीने दिलवाई हम तो जमीन पर ही रहेंगे हवा में टंगना ही क्यों है क्यों रहना है हमें फ्लैटों में हम फ्लैट लेंगे नहीं वास्तू के हिसाब से तो यह भी गलत है ना जमीन आपकी ना आसमान आपका तो वास्तू दोश के हिसाब से अ उपर से खुला कराई है जैसे पराने घरों में बिल्कुल वो नैच्रली होता था उस टाइम पर रखा जाता था वो समय रखा जाता था उस तरीके से उस टाइम नौलीज ऐसी थी कि वो लोग अपने आप ही वैसा करते हैं अब बच्चे स्कूल जा रहे हैं माबाप नौकरी जा रहे हैं घर के अंदर अगर आप एक कोना इश्वर के लिए बना देते हैं उनको वहां पर अगर आप स्थापित कर देते हैं बैठा देते हैं और उनका थोड़ा सा पूजन पार नियम तरीके से कर लेते हैं उनके सेवा कर लेते हैं और उससे आपके जिंदगी के अंद चोटी सी चीज़ बताइए तरुन अगर फिर मैं तो इस पर तर्क वितर्क करने चलूंगी तो मेरे पास बहुत तर्क हैं फिर लोग मेरे आगे बोल नहीं पाएंगे फिर इस हिसाब से तो आपको गैस पर पका हुआ खाना ही नहीं खाना चाहिए गैस आ रहे हैं गैस इसलेंडर से आपके चूले में गैस जा रहे हैं उस घैस से खाना और वो खाना आप खार rescue क्या यह सही है तो आपको चूले पर आ जाना चाहिए तो आप बात वहां करिए जब सिस्टम चेंज हो रहा है जब सारी आधुनिक्ता आ रही है तो आधुनिक्ता के अंदर मौडन वास्तु यह कहता है कि घर के अंदर पॉजिटिविटी का होना अनिवारे है क्योंकि जैसे जैसे कल्युक का एक एक दिन बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे नाकारत्मक्ता अपने चरम सीमा पर बढ़ती चली जा रही है उसका भी कद उसकी भी उम्र उसकी भी ताकत मुझे लगता है आपको बहुत परस्नल लेवल पे अफेक्ट किया मेरा यह कुश्चन नहीं में को परस्नल लेवल पे नहीं किया एक्चुली मेरे को यह समझ में नहीं आता कि जो चीज़े गलत है उसके उपर मुद्दे क्यों नहीं उठते हैं इश्वर आप से क्या मांग मंडिर को किस तर है बनना चाइए वो आपके वास्तू के साथ हम कंबाइन कर सकते हैं जैसे कि अगर आपके घर की एंटरी साउथ की है तो आपको कहीं भी मारुबल का बनाहुआ मंदिर अपने घर में नहीं रखना चाहिए आपको लकडी का मंदिर काम करें ठीक है आपको हवा में टांग के मंदर नहीं रखना चाहिए अगर आपकी एंट्री साँध मैं कोई भी एंट्री है लोग क्या करते हैं दिवारों पर मंदर टांग देंग हैं मंदर को टांगिये मत उसके नीचे support पूरा रखिये ठीक है मंदर के उपपर कोई चीज रखने का स्थान मत बनाई है जैसे उसके उपर मैं देखती हूं गंगाजल की बोतलें रखी हैं किताबें रखी हैं वो काम मत करिए मंदिर को खुला छोड़ दीजे वो जितना जगे लेगा ना जितनी स्पेस उसकी खुली होगी आपने देखा हमारा मंदिर कितना खु को खुमने के लिए वो उतने स्थान पर अपनी चीजों को फैला रहा है तो मंदिर को आप खुला रहने दीजे एक तरीके से एक तरीके से जैसे एर प्यूरिफायर से आज़ेक्ली एक्जेक्ली हम वही बात करें अब इसमें ये चोटी सी चीज में आपको बताती हूं गलत वह गलत है कि जैसे लोग क्या करते हैं कार के अंदर छोटी छोटी भगवान की मूर्तियां लगा लेते हैं for the safety purpose नहीं भगवान रहेंगे हमारा अच्छा होता रहेगा अच्छा ठीक है फिर शाम को आप उसी कार में बैठके दारू पी रहे हैं उसी कार में बैठके आप सि पूजन कर सकते हैं वो भी तब जब वो आपके अराध्य हो यानि कि आपकी कुल्देवी हो या आप उनका बहुत जादा पूजन पाठ करते हो तब ऐसी कंडिशन में आपको सिर्फ तस्वीरे लगा के जादा रखनी चाहिए आपको मूर्तियां नहीं रखनी चाहिए ठीक या उसके लिए भी फिर कुछ नियम करे होते हैं कि भई आपने भगवान के बरतन बिलकुल अलग रख दी हैं अब आप जब बात की बात चल रही है तो मैं आपको बताते हूं जैसे हमारे घर के अंदर हम लोग हैं अब हमारे घर में जितनी भी हम लेडिज या लड़किया हैं हमारे 5-6 दिन जो भी periods के होते हैं हम थाली में खाना नहीं खा सकते हैं तो फिर में कैसे डिस्पोजिबल अच्छा हां और ऐसा किस वज़े से इस वज़े से कि हमें वो सारा जो बरतन है वो सब कुछ जो है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में तो किचन में जाए चाहिए दुलने ही जाए वो दुलेंगे वो किसी ना किसी बरतन को टच करेंगे तो फिर वो चीज़ें आपस में कहीं ना कहीं एक तरीके से अब कुछ लोग कहेंगे यह तो बहुत वहम हो गया रूड़ी वादी आप इसे वहम माने तो माने हम यह मानते हैं कि हमने देवत इसे लग जाता है ठीक है आप इश्वर के सामने अपनी परचाई नहीं ला सकते हैं आपको एक डिस्टेंस बना के रखना पड़ेगा ठीक है तो बहुत सारी चीजें जो आपको मेंटेन करनी पड़ेगे हमने अपने घर में जो देखा अपने परिवार में जो देखा हमारे यहां तो इतना सक्तू रूल है और यह हमारे यहां जब पूजन चलता है जब हमारे यह इश्वर को टच करने की बात आती है अगर हम वाश्रूम गए हैं अगर हम किसी भी तरीके से हम सोच या हम टोइलेटी करके आ रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि अगर हम सोच करके आए हैं तो हम नहाएंगे कपड़े बदलेंगे फ्रेश कपड़े साफ सुत्रे कपड़े पहरेंगे तब हम ठाको जी को सपर्ष करेंगे इतना स्ट्रिक्ट रखना पड़ता है तब जाकर ठाको जी जो लोग कहते न कि यह बाते बनाती हैं कि इनके ठाको जी वास करते हैं बेटा बहुत तपस्या करी है जीवन पूरा का पूरा एक एक शन एक पल उनके नाम समर्पित किया और आखें अपनी हर जगे लगा के रखी कि कहीं किसी से कोई बच्चा है कोई नया है कोई स्टाफ है किसी से कहीं कोई गल्ती ना हो जाए गल्ती से भी ठाको जी कि ऐसी कोई चीज ना हो जाए जिससे वो रुस तो इसके उपर भी मेरे पास आपके लिए पूरा एक लंबा चोड़ा जवाब है और बहुत सार्थक जवाब है इसमें कोई गंदगी नहीं है कोई आपके उपर इस चीज को लेकर नहीं बोला जारा सब कुछ प्राकर्तिक है ठीक है सब कुछ इश्वन ने बनाया है ठीक है लेकिन इश्वन ने सब कुछ बनाया है आप अपने भाई के साथ तो शादी नहीं करते बच्चे पैदा नहीं करते तर्क वितर्क कुतर्क करने वाले ना इन चीजों को भी ध्यान रखें कि हम किन चीजों पर पॉंट आउट कर रहे हैं कुछ तो रिती रिवाज नियम होत है अब और भाई कूअ क्यूं नहीं कर सकते भाई के साथ उसका भी हमारे शास्त्रों पुराणों में एक बहुत जबर दस्त अंसर है बिमारी का बहुत बहुत bang बीमारियां उत्पन होती हैं जिससे आगे जाके वंच खटम ही हो जाते हैं। मैं तो हमेशा यह कहता हूं कि हमारा हिंदू सनातन धर्म है, वो साइन्स जादा है धर्म कम है। मैं तो हमेशा से यह मेरे जितने भी आप पॉड़कास देखेंगे, सब में यह जरूर पॉइंट आट करें। इस नेचर साइन्स, सच में साइन्स हैं। लोग मानकार है कि यह साइन्स है। अब मैं आपको छोटी सी चीज़ बताते हूं। देखें, कोई वाइफ है, जिसका मायका ऐसी जगे पर है, जहां पर बहती हुई नदी है। सपोस कर लिज़ें, हम एक नाम ले लेते हैं, हरिदुआर। ठीक है, अब हस्बेंट जो है, उसका किसी ऐसी जगे पर उसका परिवार रहता है, या उसका जनम ऐसी जगे पर हुआ है, जो सूखा है। सूखा मतलब वहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी का नहीं मिलता। जैसे कि राजस्तान। ऐसे लोगों को अपने घर के अंदर तीवर देवी देवताओं का पूजन कम से कम करना चाहिए। यह किस वज़े से। अस्ट्रोलोजी में बहुत सारी चीज़े एफेक्ट करती हैं। अगर ऐसा हम नहीं करते, अगर ऐसा नहीं होता, तो क्या होता है। यह दौनों पती-पत्नी कहीं न कहीं शारेरिक रूप से और मानसिक रूप से परेशान रहते हैं। अब जैसे कि आप एक चीज़ समझें, क्या होता है कि हमारी जो रीड की हड़ी है इसका संबंद सूरे ग्रह से माना गया है। कुछ केसे में शनी भी बोले जाते हैं, लेकिन सूरे से इनका संबंद होता है। और जो हमारा छोटा मस्तिश कहना, इसको हम मानते हैं गुरू। ठीक है? अब आप दौनों चीज़ों का समझेगा, अंतर समझेगा। जो बच्चे सिजेरियन से पैदा हुए हैं, उन बच्चों को हमेशा उनकी माओं द्वारा पीले रंग की चीज़ उनके बढ़े पर जरूर दी जानी चाहिए। बहुत चोटी सी बात है, बहुत चोटी सी बात है, बहुत लंबा साइन्स है, फिर तो आप मेरा कोर्स जोइन कर लो, प्लीज, प्लीज, एस्ट्रोलोजी सीखो, अगर इतना सब कुछ जाना और मज़ा आ जाएगा, जिंदगी बन जाएगी, आनन्द आजाएगा, आपको इतना सब कुछ, इतनी बारिक चीज़े हैं, ठीक, अब आपको इसी के अंदर एक और मज़्यदार बात बताती हूं, कुछ बच्चे होते हैं, जिन आपने देखा हो को बहुत उदम करते हैं, बहुत गेम्स खेलते हैं फोन के उपर, आपको क्या लगता है, कि वो बच्चे दिमाग से शाप नहीं है, वो बहुत शार्प है, बहुत शार्प है, तब ही उनका पूरा दिमाग लगा रहता है, गेम्स के अंदर, बहुत जबर्दस उनका माइंड काम करता है, आप उनकी कुणलियां उठा कर देख लीजे, अगर उनका डेहे बदल दिया जाए, अगर फोकस सई जगे पे लगा दिया जाए, ऐसे बच्चे बहुत आगे जाते हैं अपनी लाइफ के अंदर, बहुत आगे जाते हैं, लेकिन यहां प्रॉब्लम कहां आती है, ऐसे बच्चों की कुणलि में कहीं ना कहीं राहू उन्हें परेशान कर रहा होता है, पढ़ाई माबाप के साथ, माबाप को कुछ भी बोलेंगे, सारे दिन माबाप से डाट खाएंगे, मार बहुत खाएंगे माबाप से, ऐसे बच्चे, मेरे बेटे की मुझे कुणलि चेक करनी पड़ेगी तर, है ना, पर बहुत छोटी सी चीज आपको इसके लिए मैं बताती हूं, ऐ आप कालिया नाग के उपर ठाकुर जी का नत्य का एक पिक्चर है, लगा दीजी, अचा उससे ठीक हो जाता है, दीरे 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 करके वो बच्चा अपने आप फोकस में आने लगेगा, आप जो समझाएंगे, वो बच्चे की बुद्धी में जाएगा, अब देखिए इस के पास्ट का भी है, आपके भी है, बहुत सारी चीज़े, लेकिन एक छोटा सा सरल सा उपाय करने में आपका क्या जा रहा है, आपका फाइव रुपीज भी खर्च नी हो रहा है, एक चीज और जो हम लोग अपने घरों में कर लेते हैं, जैसे जो पुराने कपड़े होते ह पुराने कपड़े होते हैं, पुराने कपड़ों का कई बार तो मम्या पहले बना देती हैं, और जूते, और किसी ना किसी को दान दे दिया जाते हैं, वो करना चाहिए या उसका भी कुछ असर होते हैं? चहरा जो है वो गोल है, आप उसका कपड़ा किसी को देने जा रहे हो फ्री में, दान करने जा रहे हो फ्री में, और उसके हाथ में ये जो अंगुठी के नीचे वाला ये जो परवत होते हैं, इसे कहते हैं शुक्र परवत, ये बहुत गद्देदार है, बहुत उठा हुआ तो ऐसी कंडिशन में आप चाहे एक रुपया ले लिजे पर कुछ लेके तब ही वो कपड़ा किसी को दीजिए एक रुपया तो कोई भी देगा आपको कोई मना नहीं करेगा देने के लिए और देने से पोर्व आप उन कपड़ों को अच्छी से धो लिजे ऐसा नहीं कि जैस उसको कभी भी वाइफ अच्छी नहीं मिलेगी शुक्र अच्छा नहीं से जी ऐसी वाइफ नहीं मिलेगी जो उसको मतब तुम दिन को अगर रात को तो रात कहेंगे वाली नहीं मिलेगी कही ना कहीं दौनों की मिच्छल अंडरस्टैंडिंग हमेशा खराब होती रेख तो बहुत छोटी सी आपको मैं चीजे बताती हूँ, ऐसा बच्चा जो होगा न, वो बहुत सारी प्लैनिंग्स करेगा, बहुत कुछ सोचेगा, बहुत लंबी-लंबी बाते उसके दिमाख में आएंगी, करने के लिए वो बहुत कुछ करना चाहेगा, लेकिन उसको ग्रह परिस् है, वो उसको आप हफते में एक बार हल्दी के पानी से जरूर धुलवाईए, बहुत बेसिक सा उपाए है, जिन बच्चों का कॉंसेंट्रेशन लेवल बहुत कमजोर है, जिन बच्चों की यादाश बहुत कमजोर है, उनके लिए भी हल्दी वाला उपाए करिए, केसर डा एक जो सबसे बड़ा कॉश्चन सब की लाइफ में है, फाइनेंसिज, उसके लिए कुछ बताईए आपकी वो कैसे ठीक किया जाए, जेनरिक वो उसमें, एक कहनी सुना है, सुनाइए, चलिए, एक व्यक्ती जो चौदा दिन में बन गया करोड़ पती, करोड़ पती भी एक चीज से, क्या चीज थी माँ, आपको रखनी है, आप पहले बताईए, उसके बाद सोची, नहीं रखनी, वही मैं आपको बता लिए, देखे, क्या होता है, कि जब इनसान का वक्त बुरा आता है, और मैंने जैसे आपको बताया कि कल्यूग बढ़ता चला जा रहा है, तो इ कोड होता है, जैसे हर कंप्यूटर के आगे, जब आप उसको खोलेंगे, या आप अपना मोबाइल जब खोलेंगे, तो आपको एक पास्वेड लगाना पड़ेगा, वरना वो खुलेगा नहीं, लगबग लगबग 98% कुनलियों में ये लगबग सिस्टम होता है, 2% नहीं ह जाता है क्योंकि ठियोरी है, कोई भी पड़ सकता है, लेकिन इनका समाधान नहीं हो पाता है, उसके लिए तो फिर काफी जादा knowledge होनी चाहिए, और सबसे बड़ी बात इनकी कृपा होनी चाहिए, इनकी कृपा तो मैं हर एक पे नहीं हो सकती हूँ, नहीं सब पे है बई, क तो मेरे थाकोर जी कि मुझे लगता है इस दुनिया में एक छोटे से पत्ते पर भी है, आप उस चीज को अपने साथ कैसे जोड़ पाते हैं यह आपके उपर डिपेंड करता है, तो एक हमारे क्लाइंट जानकार जो भी बोले हैं, उनको किसी ने ऐसा बताया कि आपके घर क अंदर कुछ दबा हुआ धन है, अब देखे क्या होता है तरुंट कि जो कोई इनसान बहुत प्रॉब्लम में चल रहा है, कोई फाइनेशली प्रॉब्लम में चल रहा है, तो उसको यह लगता है कि अरे ऐसा है, तो इसका मतलब ईश्वर्ण ने मेरे लिए कोई रस्ता खोल उसकी गलती नहीं है, उसकी गलती मैं बिल्कुल नहीं मानूँगे, वो एक बहुत बुरे फेस से गुजर रहा है, लेकिन बस यहां पर इनसान से गलती क्या हो जाती है, वो कही न कही न किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं उस समय अप्रोच करता या उस तक नहीं पहुंचता जो आपको कोई करने के लिए बता रहा है, तो एक बर किसी सात्विक के पास भी चले जाओ, हो सकता है, उसी चीज का कोई और भी तरीका हो, पॉजिटिव वे हो, एक्जेक्ली, आपका भाग्य खुलना है, तो वो कही ना कहीं से खुल जाएगा, तरुन खोल देंगे, मैं खोल कोई भी खोल देगा, और हम दोनों नहीं खोल देंगे, तो सुनने वालों का आप ठाकुर्जे उद्धार कर देंगे, तो देखे, जिस पर होनी है न कृपा प्रभू की, उसको कोई ना कोई जरिया अपने आप मिल जाता है, एक छोटी सी चीटी भी फिर आपके लिए कारे कर जाती है, है न, ये बहुत बड़ी बात है, अब क्या हुआ कि उनको वो तांतरिक मिल गया, उन्होंने उनको बताया कि आपके घर में फलानी जगे पर ये चीज दबी हुए, आप निकाल लीजे, और बहुत अच्छा खासा धन है, अब लालच आ गया, अब उन तांतरिक ने क्या किया, उनको एक चांदी की छोटी सी डिबी दी और उनको कहा कि ये चीज आप अपने घर में रख लेना, मैं आप आपके यहाँ पर पांच दिन बाद आऊँगा, और पांच दिन बाद आँगा, आपको आके बताऊँगा कि अपन ये क्रिया कप कर सकते हैं, अब पांच दिन बाद वो आया उसने वो डिबी खोली उसने जो भी अपना जो करना था उससे करा और उन्होंने उनको एक डेट दे दी कि मैं इस डेट पर आऊंगा और आपकी ये चीज को कर दूंगा मुझे जगे खाली चाहिए आपके घर में ऐसा चाहिए वैसा चाहिए फलान नियुका अने लेकिन वह होता है विनाषकाले भिपरित बुद्धिम तो उन्होंने क्या किया रही जाए रहा महाराँ जैसा वे ठांत्रिक उनके लिए भगवान था नहोंने ठीक है जैसा आप बोलो जो आप चाहो कर उन्होंने जो भी क्रिया विया करी कर कराकर आके वह ब मिल गया उसमें से उन्होंने अपना परसेंटेश जो भी बताया हो कि एक घड़ा में ले जाओंगा या जो भी था उन्होंने वो भी उनको दे दिया वो डिब्बी उन्होंने बोला क्या करनी है, डिब्बी आप अपने पास रखोगे, मैं समय आने पर ये डिब्बी आप से ले जाओगा ठीक, ठीक है जी, थोड़े दिनों बाद, दो-तिन महीने के बाद, अचानक से उस घर में एक बच्चे ने अपने अप सुसाइड कर लिया, रीजन किसी को नहीं पता, कोई अफेर था, नहीं था, कोई करजा था, नहीं था, कोई टेंशन थी, नहीं था, कोई और बात थी, नहीं थी, क्यों सुसाइड करा, किसी को नहीं पता, बिना किसी रीजन के, चलिए जी, थोड़ा समय निकला, कोई बात नहीं, चीज़े वापस back to normal होने लगी छे महीने बाद दूसरे बच्चे ने फिर सुसाइट कर लिया जवान लड़के दोनों, unmarried वो भी without reason वो भी without reason अब पूरी जगे में वो जो महला था या जो जगे थी वहाँ पर खूब हर कम मचा जैसे दैसे उनको कुछ पता लगा तो वो हम तक पहुँच गए आए, उन्होंने हमसे कहा कि ऐसी ऐसी बात है ठाको जी ने दिखाया इनके घर में कुछ ऐसा है जो इनके घर के जितने भी पूरे कुल के जितने भी इस एज के लड़के हैं ना उनको लेकर जाएगी मैंने उनसे पूछा आपके घर में ऐसा क्या रखा है तो उन्होंने बताया कि वो ऐसी ऐसी बात थी पूरी बात पहले तो कौन ही मानता है उनको भी डर लगता है भाई, यह कहीं कंप्लेइन कर देंगे कुछ कर देंगे, कुछ हो जाएगा पर उनको जब थोड़ा सा बोला गया कि देखो आप छुपाओगे तो गरबर हो जाएगे आप सच सच बताओ, तो उन्होंने बताया पूरा अच्छी से बताया बेचारोंने कि ऐसे ऐसे गुरुमा दिक्कत हुई यह सारी प्रॉबलम हुई और ऐसे हमारे घर से यह रखाया मैंने उनसे का कि वो डिब्बी उठाईए और जाके जिससे आपने लिया था उनके घर जाईए और वहाँ पर उनको जाकर दे आईए उनके घर गए पता चला वो पूरी की पूरी फैमली जो वो तांतरिक की फैमली थी पूरी की पूरी खतम तांतरिक के इक अट्रोल में नहीं कई बार छोड़ी वही चीजें खुद छोड़ने वाले के हाथ में नहीं होती लालज बहुत बुरी चीजें इसी लिए बोलते हैं वो धनका यूज उसने भी किया ही है क्योंकि तांतरिक में अब फिर फास गए क्योंकि आप ऐसी टीपिकल प्रॉब्लम में आ गए जिसने आपको दिया उसके पास था किया उसने चोड़ा किया कुछ पता नहीं चलिये जी ठाको जीसे बहुत अनुगरह किया गया पता किया गया कि क्या चीजे है कैसे हैं बहुत सारे लोगों की हेल्प ली गई इसके अंदर बड़े बुज़र्गों को बहुतों को शामिल किया गया तो मालुम पड़ा कि यह बहुत गंदी चीज़ है और ये इस घर के कम से कम साथ लोगों को ले कर जाएगी और वो भी यंग जवान लोगों मतलब ले कर जाएगी ही जाएगी फिर उसका सॉलुशन पूछा गया थोड़ा मुश्किल था टिपिकल था पर ठीक है जैसा भी था करा गया हटाया गया सारी चीजों को वो जो धन था जिससे उन्होंने जो जो उपियोग करे थे वो सारी चीजों को इखटा किया गया उन पैसों को फिर उसको एक सात्विक काम में लगवाया गया फिर उनका अनुष्ठान कराया गया पूजा कराई गई कुछ दान पुन्ने कराए गए अब जाके घर में stability है चीज़े better है तो लोगों को पता ही नहीं है आपको कोई भी चीज बोली जाती है ये फलानी चीज उठाके रख दीजे ये यहां रख लीजे ये वहां रख लीजे पता ही नहीं है कि किसी चीज से आपको क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है वो तो बिचारे कई लोग जो होते हैं जो problem में होते हैं उनको बताया जाता है वो कर लेते हैं exactly अब जैसे मैं आपको एक छूटी सी चीज और बताती हूं बड़ी आपको अजीब सी लगेगी लेकिन बात सत्यता है आपने गनेश जी की मूर्ती सब के घर में देखी हो ठीक अब गनेश जी की मूर्ती तीन तरह की होती है एक जो उनकी सून्ड राइट की तरफ होती है एक लेफ्ट की तरफ होती है और एक जो सीधी होती है सीधी सून्ड वाले जो गिनपती जी होते है वो हमेशा बच्चों के रूम में रखवाने चाहिए जिनकी राइट की तरफ बेंड रुख्यों नई बिल्कुल सीधी सामने सीधी सून्ड होती है ठीक है? वो हमेशा बच्चों के कमरे में रखवाने चाहें ठीक है? चाय पोस्टर चाय मोर्ति चाय आप उसको शुद्ध कर रहे हैं मतलब आप उनको प्रान-प्रतिश्टित कर रहे हैं चाय आप स्रेफ उनको उठा के वहाँ पर रखे रहे हैं पर जो सीधी सून वाले गणपती होते हैं, वो स्ट्रेंथ देते हैं, स्टेबिलिटी देते हैं, वीजन देते हैं, अर्जुन की तरह आपकी नजर एक ही चीज पर सधी रहेगी, बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, उन बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, जो कॉ और उनके business में बार-बार उतार चड़ाव आ रहे हैं। आप अपने office के front में घुसते ही सामने ऐसे गंपती जी रख दीजे। सीदी सुन वाले। बिल्कुल आपके client कहीं भी आपको छोड़ कर नहीं जाएंगे। आपकी चीजें stable हो जाएंगे। मैं अपर जाने की बात नहीं कर रही हूं। मैं यह नहीं कर रही हूं कि रातों रात आप ऐसे यहां से जंप मारेंगे और आप आस्मान पर पहुंच जाएंगे। नहीं चीजें अगर ऐसी उबर खाबड है ना। लाइफ की हड़ल को खटम करने के लिए 95 में रोज दन प्रोब्लमस को खटम करने के लिए छोटा सा उपाए। तो यह अमेजिंग उपाए है हमारी हर चीज के अंदर ना इतना इतना अमरित भरा है मैं आपको क्या बता हूँ इतना अमरित भरा है कि आप अगर उन चीजों को सोच के समझ के काम कर लेते हैं तो जिन्दगी वास्तव में बहुत अच्छी है अब इसी के अंदर आप देखिए एक तो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं आपको बहुत बारिक चीज़े समझाने जाओंगे पर छोटी-छोटी चीज़े समझाते हूं लेफ्ट साइड वाले जो गणपती जी की सून्ड होती है वो घर के अंदर हमेशा मंदिरों में रखनी चाहिए क्यों? क्योंकि उनके आशिरवात से हमें प्रोस्पारिटी मिलती है व्रद्धी मिलती है सद बुद्धी मिलती है हमारे विग्न हरते है हमारे जीवन के अंदर हमेशा हमें उन्नती मिलती है ठीक तो घर के अंदर जो गणपती जी की सून्ड लेफ्ट की तरफ जा रही है वो हमें जरूर रखनी चाहिए राइट हैंड की तरफ जो सून जा रही है और वो गणपती जी अगर हम रखते हैं तो उनका पूजन पाठ बहुत तरीके से करना पड़ता है ऐसे गणपती जी उन लोगों के लिए बहुत अच्छे होते है जो सिद्धिया करते हैं जो साधनाय करते हैं तीवर वो तीवर गणपती हो गए जाधा तर आपको जितने भी विनायक मंदिर है ठाको जी निकलता है गनेश जी के जितने भी मंदिर है उनके अंदर आपको वो बहुत ज़ादा सिद्ध मंदिर मिलेंगे जहां पर उनकी सून दक्षिन की तरफ होगी सिद्धी विनायक मंदिर साउथ के बहुत सारे मंदिर हैं ऐसी जो मूर्तियां होती है उनसे आपको आश्रवाद बहुत सरलता से प्राप्त होता है लेकिन इन मूर्तियों को रखना इनको समहालना इनका पूजन बहुत विशेश होता है प्रपर एक प्रसीजर होता है हां जी तुरूटिया नहीं कर सकते आप इनके साथ ठीक, इसी लिए इन्हें घर के अंदर नॉर्मली स्थापित नहीं करा जाता मना करा जाता है जिन बच्चों को बार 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 दिक्कत आती है कि वो अपनी चीजों से भटकते हैं दोस्ति यारी में बहुत जा रहे हैं ऐसे बच्चे जो माबाप का कहना नहीं मान रहे हैं नशे के आदी हो चुके हैं जो बहुत कम उमर में प्रेम प्रसंगों में पढ़ गए हैं अफेर्स चल गए हैं जो अपनी लाइफ में कोई देहरी नहीं लेके चल रहे हैं उन्हें पूछो आपको क्या करना है पता नहीं क्या करना है बटक से गए हैं ऐसे बच्चों को हमेशा हल्दी के गणपती का पूजन कराना चाहिए हल्दी के गणपती हां जी हर चीज के गणपती आते हैं आपको यहीं नहीं पता होगा आपको क्या बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा हल्दी से गणपती जी नर्मान होते हैं गणपती जी ऐसे एक मात्र देवता है जो आख के पौधे की जड़ में स्वते ही अपने आपको उत्पन कर लेते हैं आख के पौधे में उसकी जड़ जो होती है वो गनपती जैसे आकार ले लेती है जी मैं आपको दिखाऊंगी मेरे पास है अच्छा हां जी यह तो हमारा हो गया finances का बात अभी हम के लिए हमें हमें और भी बहुत सारी चीज है जो हमें कर नहीं चाहिए मैं आपको एक-दो remedies और बता देती हूं finances के लिए देखिए सबसे बड़ी चीज यह होती है कि हमें मा लक्ष्मी को प्रسंट करना होता है ठीक है तो जिनको बहुत ज़ादा दिक्कते आ रहे हैं finances को लेकर उन्हें भूले नात के उपर शुकरवार के दिन या तो गन्ने का रस चढ़ाना चाहिए अब मौसम ऐसा है कि गन्ने नहीं मिल पाएंगे तो आपको मीठा जल चढ़ाना चाहिए ठीक है गन्ने का जल मतलब गन्ने को मिला के पानी के अंदर उनको अर्पित करना चाहिए नहीं तो आप मीठा जल भी उन्हें चढ़ा सकते हैं शुकरवार की रातरी में स्वटिक की माला या कमल गटे की माला लाल कपड़े पहन कर आपको इसके उपर मा लक्ष्मी के मंतर का जाप करना चाहिए और इस माला को लाल रंग के कपड़े में आपको बांध कर अपनी तिजोरी में रख देना चाहिए ठीक है, शुक्रवार के दिन, दिन में करना है ये काम, शुक्रवार के दिन, आप कोई भी धातू ले लीजे, जैसे कि चांदी हो गई, सोना हो गया, पीतल हो गया, ठीक है, लोहा मत लीजेगा, कोई भी धातू ले लीजे, इन तीनों में से, एक जार लीजे, उसके अंदर आ पांच होगा तो बावन होगे ठीक है और वो धातू उसके साथ में रख दीजे ठीक है इसके अंदर आप एक वाइट कलर के पेपर के उपर या भोज पत्र के उपर ट्राइंगल बनाएंगे लाल रंग के पेन से उसके बीच में आप लिखेंगे कलिम एक साइड में लिखेंगे आप 1722 दूसरे साइड में लिखेंगे 1722 जहां लिखेंगे वो आपका लेफ्ट हंड होगा और दूसरा एक number आप लिखेंगे वो होगा 6162 यह आप राइट साइड में लिखेंगे इसको आप फोल्ड करेंगे और उस जार के अंदर रखके लाल रंग के कपड़े के उपर आप अपने घर के नौर्थ डारेक्शन में इसको प्लेस्ट कर देंगे और इसके बाद लगबग 5 फ्राइडे तक आपको हर फ्र कुबती दिखाएंगे और उसके बाद इसको वापस से वही रख देंगे तो फाइनेंस प्रॉब्लम जो है वो खतम होने लगती है अगर आपके घर के अंदर बहुत जादा पैसो की किल्दत हो रही है करजा बढ़ रहा है फाइनेंशली बहुत दिक्कतें आ रही है तो इनपती जी को रिद्धी सिद्धी के साथ पोस्टर में भी मिल जाते हैं और मूर्ती में भी मिल जाते हैं आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर उन्हें स्थापित करना चाहिए ऐसा करने से भी हमेशा घर के अंदर बरकत और पैसो का फ्लो बना रहता है घर के द्वार पे जो आप बोल रहे हैंगे ज़र के बाहर की तरफ आप इंपर दर्वाज़े के उपर? तो अभी कोविड की वजह से भी लोगों का बिजनस बहुत फेक्ट हो अइक है तो उसमें लोगों का जो जैसे जूलरी होती है गोल्ड होता है वो उन लोगों ने बिचार ने गिरवी रखा वो आप छूटी नहीं पा रहा तो उसके लिए कोई specific remedy है कि गोल्ड जो आपने गिरवी रखा हो वो आप छुड़वा सकें बिल्कुल है गोल्ड छुड़वाने क लिए गुर्वार के दिन आप किसी भी हरी मंदिर में ठाकुर जी के किसी भी रूप में जैसे कि विश्णु भगवान के मंदिर में या राम जी के मंदिर में या ठाकुर जी के मंदिर में केसर की दो पत्तियां गुलाब के पुष्प की पत्ति के उपर रखकर गुलाब का आप चाहें तो कटोरी की जगे आप डिस्पोजबल भी ले सकते हैं, या आप मिट्टी का कोई कसोरा ले लीजे, ठीक है, जो आप मंदिर में छोड़ा है, ऐसा लगाता नौ गुरवार करिए, ये प्रॉब्लम आपकी ठीक होने लग जाएगी, ठीक है, लेकिन इसके साथ भी क्या करजे से मुक्ति के लिए आपको, और खास करके गोल्ड, वैसे तो देखें, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, लोग बहुत सरलता के साथ ये काम कर लेते हैं, कि जब कुछ नहीं होता तो वो उठाके गोल्ड रिजर्व कर देते हैं, ये भी अपने आप में एक दोश बहुत बड़ा, बहुत बड़ा दोश होता है, तो अगर कुंडली में ऐसा कोई दोश उत्पन हो रहा है, तो पहले हमें उसकी रेमेडी करनी पड़ेगी, नहीं, तो ये तो बहुत सरल्ल रेमेडी है, होमोपैथिक की तरह काम करती है, आप ये कर लिजे, ठाको जी का आश इतना बिजी हो गया है, बीवी भी काम कर रही है, हस्बन भी काम कर रहे है, तो उनके बीच का जो तालमेल है, वो कैसे सही रहे है, देखो तरुन, ये एक ऐसा टॉपिक है, जिस पे मेरे पास बोलने के लिए बहुत कुछ है, आपसी तालमेल के लिए हम उपाए, ग्रह, इ आपको अपने आप में संकल्प लेना होता है, कि ये रिष्टा मेरा है और मुझे इसको निभाना है, मुझे आज तक ये समझ में नहीं आता, कि कोई भी रिष्टे में आप जुड़ने के बाद उसे तोड़ने के लिए इतनी आसानी से निर्ने कैसे ले पाते हैं, तो ये आजकल का ही जादा प्रॉब्लम है, अब लोग ये कहेंगे कि ये ऐसी बात करें, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी बात क्लियर कर रही हूं, ठीक है, आप आजकी ही सिच्वेशन को थोड़ा सा पीछे ले जाएं, है न, और उनको आप एक दूसरे के साथ जोड़ने की कोशि करिए, ठीक, मा सीता को, जब श्री राम ने ऐसा कहा कि तुम्हारे उपर मेरी प्रजा उंगली उठा रही है, और अब मुझे राजा का धरम निभाना पड़ेगा, मेरे हिसाब से तो कहा भी नहीं ही ये बात, श्री राम ने ये बात कहीं नहीं, वो स्वेम ही समझ गई कि म राजा का धरम है, वो किसको अपना है, तो वो स्वेम ही उस निर्ने पर आ गई कि मुझे ये क्या करना चाहिए, ठीक, अंडरस्टेंडिंग का लेवल बता रही हूं आपको मैं, ठीक है, उन्होंने एक बार भी उंगली नहीं उठाई अपने पती के उपर, उन्होंने ये का, कि ये तुमआरी माने, तुमआरी बहनों ने, तुमारे भाईों ने, तुमारी प्रजाने, सब ने मिलकर ये प्लैंट किया था मेरे लिए, कि मैं किसी तरीके से तुमारे घर से निकल जाओं, नहीं, उन्होंने उनकी सीचोेशन को समझा, दर्द हुआ, दुख हुआ, जिसके लिए उन्होंने बाद में अपने आपको भूमी में समा कर ये साफ जता दिया कि मैं किस दर्द से गुजरी हूँ लेकिन उस वक्त उन्होंने पत्नी धर्म निभाया पती की उस द्वंध परिस्तिती को समझ कर वो अपने आप उस जगे को छोड़ कर चल दी। ठीक आज कल में अगर ये सिचुएशन हो जाए आज अगर ये सिचुएशन हो जाए तुरंत सौ नंबर पर कॉल हो जाएगा मुझे तो ये नहीं पता वो लेडीज वाला कौन सा होता है उस नंबर पर कॉल हो जाएगा तुरंत पती भी जेल में सास भी जेल में ससुर भी जेल में सब जेल में चीजें तो विचारे जो घर पर नहीं भी आते उनका भी नाम लिखवा दिया जाता है ठीक और फिर एट लास्ट क्या होगा ये हुआ ये हुआ ये हुआ ये हुआ ये हुआ और वाइस वर्दा इसी चीज़ को आम मैं मेल्स पर ले त्योंकि आब और ओड़त और फिर वो रिष्टा एक का कहलाता है फिर आप दो नहीं रह जाते हैं फिर आप एक हो जाते हो थीक अब यहीं पर आप श्री-राम जी को देखी ब्हघवान राम हुआ मा सीता को रावन उठा के ले गे, ठीक, श्री राम जी वन वन भटक रहे हैं, जगे जगे घूम रहे हैं, ना कोई सेना है, ना कोई साथ है, वानरों को साथ में ले लिया, जिससे जो मदद मिली उससे मदद ले ली, और जाकर अपनी पत्नी को बचाने का पूरा प्रयास कर र होई, इतने टाइम रावन के पास रही है, एक्सेक्टली, क्यों नहीं आप ये चीज मानते हैं, कि ये रिष्टा इतना मजबूत है, इतना कमिटेड है, और मैं पर्टिकुलर किसी पर उंगली नहीं उठा रही हूं, मेरे पस अनलिमिटेट केसे हैं, जहां पर, लोग शादी एक बहुत बड़ा हवन कुंड है, जिसमें आखरी सास तक आहुती देनी पड़ती है, तब जाकर वो सिद्ध होता है, और नाना प्रकार की आहुतियां देनी पड़ती है, जिससे केवल दो लोगों की शादी नहीं टिकती है, उस घर परिवार की व्रद्धी नहीं ह होती है, उसमें वंच व्रद्धी नहीं होती है, उसमें बच्चों का भविश्य तया नहीं होता, उन चीजों से ना जाने आने वाली कितनी पीडियां तर जाती है, तो हस्बन वाइफ के रिलेशन्शिप को सबसे पहले ठीक करने के लिए जो चीज चाहिए ना, वो आपसी मेल जोल चाहिए, आपसी अंडरस्टैंडिंग चाहिए, विश्वास चाहिए, इसके लिए कोई रेमेडी नहीं है, रेमेडी है, होच सारी रेमेडी हैं, लेकिन बेटा, आप जिस रिष्टे के अंदर अपना हंडेट परसंट देना चाहोगे ना, वो रिष्टा कही ना कह सुद्रेगा, एक दिन, दो दिन, पांच दिन, दस दिन, पंदरा दिन, कभी तो वो वक्त आएगा, जब वो रिष्टा सुद्रेगा, फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है, कि नहीं हम से तो नहीं हो रहा हम हार गए, तब आप जरूर करिए, और इश्वट ने चाहा, ठाक एक मंगलवार के दिन, आपको अपने घर के अंदर, गुलाब जल से पोचा लगाना चाहिए, गुलाब जल को थोड़ा पानी में मिलाके, इससे पोचा, हर मंगलवार को ही करना है, ये काम, खुद लगाना है, किसी से भी लगवा सकते, जो काम करने वाले हैं, उनसे भी पाटनर का फोटो अपने एक बेडरूम के अंदर जरूर रखना चाहिए, एक साथ जुडा हुआ फोटो, जरूर रखना चाहिए, ऐसी कंडिशन में हस्बन वाइफ को हमेशा अपने कमरे के अंदर एक शंक जरूर रखना चाहिए, बहुत छोटी सी है, लेकिन बहुत ताक अपने घर के अंदर किसी भी तरह की सीनरी कभी नहीं लगानी चाहिए अगर आप लोगों में डिस्प्यूट्स बहुत जादा हैं तो काफी सिंपल उपाय हैं बहुत सिंपल उपाय हैं और फिर बहुत सारे वश्यकरण के उपाय होते हैं जिनके लिए मैं स्प्रेशिस्ट उखाज करके हस्बंड वाइफ के लिए क्योंकि मुझे न कोई भी रिष्टे में टूटन परसंद नहीं हैं मैं बहुत सेंसिटिव हूं बहुत बड़ा पाप है, तो मुझे ऐसा लगता है कि किसी भी रिष्टे को हमको तोड़ना नहीं चाहिए, कभी भी, और खास करके ये रिष्टा, ये रिष्टा तो आधार ही प्रेम है, और है भी साथ जन्म को आप इसी जन्म को निभापारे, और ये रिष्टा एक ऐसा रि ये बहुत पावरफुल उर्जा का काम करते हैं, शिवर्शक्ति, बिल्कुल, बहुत जबर्दस उर्जा का काम करते हैं, और जब ये दोनों एक समानतर होके चलते हैं आप यकीन मानिए, आप ऐसे घर को कभी नहीं तोड़ पाएंगे, आप ऐसे घर में कभी कुछ गलत नह कर पाएंगे जहां पर husband wife बिल्कुल एक tuning से चलते हैं घरों में दरारे वहीं आ रही है घरों में विनाश वहीं हो रहे हैं घर के अंदर problems वहीं आ रही है जहां पर ये दौनों एक नहीं है फैवी कॉल से जुड़े नहीं है अब ये अगर जब ये जुड़ गए जो आपकी बताई रेमेडी से काम करके तो ओविसली अब में गिट्स प्रेगनें एक लिशन्शिप में तो उस जो बच्चा है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ अलग से रेमेडी होती हैं उसके ऊपर कोई बुरी नजर ना लगे या प्रेगनेंसी आराम से निकल जाए जब कोई लेडी प्रेगनेंट है और वो बेबी कंसीव करती है बहुत ज़ादा रहता है मैंने अपने एक एपिसोड में मुझे याद नहीं है कहां पर मैंने अपने एक पॉड़कास्ट में भी शायद यह बताया था कि एक ऐसी शक्ति होती है एक ऐसी आत्मा होती है जो बच्चो को ही खाती है गर्ब के बच्चो को खाती है मैंने बताया था और यह बहुत गलत क्रिया होती है और कुछ लोग तो जानमुचकर ये कारे करते हैं कुछ लोग जानमुचकर ये कारे करते हैं कि गर्ब के बच्चों को जानमुचकर खतम करवा देते हैं और उससे बहुत भेंकर तंतर होता है तो वो शक्तिया प्राप्त करने के लिए ऐसा करते हैं ठीक है तो ये तो देखे बहुत वस्ट चीजे है और इनका प्रोटेक्शन होना भी चाहिए इसके लिए सबसे बड़ी चीज ये होती है कि जो भी प्रेगनेंट लेडी है वो किसी भी शनिवार के दिन एक काले धागे के अंदर एक कौड़ी डाल कर कौड़ी होती है उसके अ ऐसी कंडिशन में कभी भी प्रेगनेंट लेडीज को अपना पेट खुला नहीं छोड़ना चाहिए खास करके रात तरी के वक्त खास करके अमावस्या के समय खास करके तब ऐसी टाइम पर जब ग्रहन लग रहा हो तब उन्हें अपना पेट बिलकुल भी खुला नहीं लाती है उसके अंदर एक छोटा सा पिन जरूर रखना चाहिए लोहेका या किसी भी चीज का लोहेका ही रखा जाता है बेसिकली वैसे तो पर अब पहले वो भी बोलते थे थे ना मैं कि उसके तक ही चाकू रखके सो यह थोड़ा था बुरे सपने नहीं आते टाइप हां च जड़ा लांगते हैं या आप कई चाराय से जा रहे होते तब भी कहते हैं कि आप साथ में कौले जाएए तब भी ऐसा कहते हैं कि आप अपने पल्ले के अंदर राई और लां बांद के लिए जाए ऐसी बच्चो की ना नजर वकत वकत पे उतारने ही चाहिए असी तरीका वही है, उसी से उतारनी चाहिए, ऐसे बच्चों को धार्मिक चीजों की तरफ रुझान जादा रखना चाहिए, ऐसी बच्चियों को सात्विक चीजे बहुत पढ़नी चाहिए, ऐसी बच्चियों को भगवान का जाब बहुत करना चाहिए, ऐसी कंडिशन्स में राम direction में सवाल है मैं जी कई बार ऐसा होता है कि हम लोग एक investment के लिए property ले ली जी और आप वो investment के ले ले थो ली लेकिन वो बिक नी दी और उस पर loss पर loss हुए जा रहा है उसके लिए कुछ एक specific remedy है कि आपकी जो property है जो आपने जमीन खरीदी हुए है वो भिग जाए टाइम से पारा सुना है अपने पारा पारा मर्करी जी इस problem के लिए पारे से अच्छा कोई उपाय नहीं है पारे के अंदर इतने अच्छे गुण होते हैं इतने अच्छे तत्व होते हैं कि वो बहुत जल्दी चीजों को अपने अंदर समेट लेता है छूटी सी पारे की गोली ले लीजे और इस पारे की गोली को शहत की डिब्बी के अंदर डाल दीजे या शीशी के अंदर डाल दीजे ठीक है और जो प्रॉपटी है उस प्रॉपटी के वेस्ट कॉर्नर पर आप या तो इसको दबा दीजी या वहाँ पर आप किसी गमले के अंदर मिट्टी डालके उसके अंदर इस डिब्बी को रख कर आ जाएए किसी भी दिन किसी भी तित्थी पर ये कारे कर लिजे विदिन थ्री मन्स आपकी प्रॉपर्टी सेल हो जाएए अब हम एक और चीज है जो आज कल हर हम सब लोग अपनी फैमिली में चाहते है कोई ना कोई बच्चा बाहर सेटल हो जाए या बाहर पढ़ने चला जाए और पर उसका कुछ ना कुछ इशू हो रहा है कभी वीजा कैंसल हो जाता है या नहीं लग पा रहा है उसके लिए कोई स्पैसिफिक ऐसे बच्चे के कमरे के वेस्ट वॉल के उपर उरते हुए पक्षियों का फोटो लगा देना चाहिए कमरे की वेस्ट वॉल पर इतरा सिंपल सा चीज है बिलकुँ आपको उडाना है अपने बच्चे को आपको भेजने हैं अच्छा मैं इसके अंदर भी आपको कुछ चीजे बताती हूं अस्ट्रोलोजी कितनी मज़ेदार है यह बताती हूं आपको जिस कुंडली के अंदर सूर्य चौथे घर के अंदर बैठा है या विदेश से ही उनका कोई काम चले ठीक है ऐसा इसलिए क्योंकि उनकी तरक्की उनकी व्रद्धी वहां होगी जो आपसे ओपोजिट देश होगा जैसे अपनी आरात हो रही है वहां पे दिन हो रहा है ठीक है अब आप एक छोटी सी और कैलकुलेशन अस्ट्रोलोजी के हिसाब से समझे ऐसे बच्चे जिनकी कुणली के अंदर उनका सूर्य अच्छा है अच्छे घर में बैठा है या अच्छे नक्षत्र में बैठा है गुड रिजल्ट्स दे रहा है ठीक है चाहे वह उसका आपके किसी भी घर के साथ किसी भी चीज़ के साथ कोई संबंध है नहीं है, मुझे उससे कोई मतलब नहीं, आपका सूर्य अच्छा है, अगर कुंडली के अंदर बैठा है, अच्छा है, ऐसे बच्चों को हमेशा अपने पिता के साथ ताल मेल बैठा कर, उनकी राय से, उनकी एडवाइस से काम करना चाहिए, अगर पिता नहीं है, तो पिता इस कुंडली में आप अपने सूर्य का बताया है, ये डेस्टनी में ही आ जाता है, जाएंगे बहरे बाहर जाने के तो बहुत सारे कॉंबिनेशन होते हैं, कुंडली के अंदर, वो अगर आपकी कुंडली आपको दिखा रही हैं, तो आप बाहर जाओगे ही जाओगे, ढ़ जो आपकी 12 खाने होते हैं, उनका अपस में ऐसा combination होता है, जो आपको लेकर जाता ही जाता है बाहर, आपको इंडिया में रहने ही नहीं देता, लेकिन कई बाहर क्या होता है, कि ये चीजे आपके past life से भी connected होती है, ये आप बहर जाएंगे, आप बहर जाएंगे, पास होती है, कि मैं वापस वहाँ जाओ, जिस time पर उसकी death हुई है, उस समय अगर उसकी favorable दर्शा चल रही है, उसकी कुंड़ी के हिसाब से, तो ऐसा व्यक्ति वापस वही जाकर पनप सकता है, जहां उसकी death हुई थी, अच्छा, तो ये इसमें भी पिछले जनम का, ये पिछले wife का पूछा न, मैं आपको एक बहुत कमाल की बात बताती हूं, तरुम, हमारे पास इतनी जबरदस्त astrology के अंदर power है, कि हम ये बता सकते हैं कि किसकी कुंड़ी में कितना percent marriage life अच्छा चलने का यूग है, अच्छा, इसलिए कुंड़ीया मिलाई जाती है, वो तो खेर बहु कि हमारी शादी में problem आ रही है, हमारे relationship में problem आ रही है, तो इसका solution कैसे निकलेगा, और इसका solution है क्या, तो दोनों की कुंड़ी से ये निकाला जा सकता है कि किती percent marriage आपकी जो है, chances है, chances है survival के, अगर अच्छे survival chances है, तो उपाय करियो बिल्कुल आपकी marriage टिकेगी, कई में ऐ अच्छे निकाला होती है जो मैरी लाइफ में रहते भी हैं, पर साथ नहीं रह पाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों husband wife में, बहुत प्यार है, बहुत अंडरस्टेंडिंग है, सब कुछ है, लेकिन reason कुछ ऐसे हैं, कि husband किसी और city में, वाइफ किसी और city में, दोनों अगर एक और मेरे दिमाग में अभी सवाल आया, क्योंकि मेरा खुद का बेटा है, और बड़ा हो रहे हैं, तो अगर बच्चों को कुछ बुरी लत लग जाती है, जैसे आधकर तो smoking, drinking, काफी आम बात है, तो उससे बच्चों को बचाने के लिए कुछ बेसे हैं, बहरो बा बात से टाइम टू टाइम बहरो मंदिर में जाकर प्रशाद चड़वाईए, टाइम टू टाइम बच्चों को ले जाकर बहरो मंदिर में धोक दिलवाईए, सबसे बढ़िया तरीका है, तो बहरो मंदिर में क्या प्रशाद चड़ाना चीए, वह अलग अलग बहरो बाबा है तो यह डिपेंड करता है तो बहरो बाबा भी अलग अलग होते हैं मुझे तो नहीं पता था इस बारे में कि बहरो बाबा भी अलग होते हैं उनका प्रशाद भी अलग अलग होता है चलो हम फिर किसी दिन इस पर पॉड़कास्ट बनाएंगे बहुत तरह के बहरो बाबा हो आजकल ना मैंने और भी कई वीडियो देखे हैं उसमें स्विच वर्द्स के बारे में बहुत बात्चीत की जा रही है तो मुसली वेस्टन सुच वर्द्स पताते हैं तो हमारे वेदेक उसमें भी कुछ वर्द्स है अक्षय पात्रम यह किसी चीज के लिए होता है अक्षय प आपको लगे कि कोई चीज खाली हो रही है खाली पना रहा है किसी चीज में तब इसका यूज किया जाता है रिलेशन्शिप में खाली पना रहा है तो अक्षय पात्रम सुच वर्द्स है सब कुछ हम से ही निकला है तरुन अब बोलो उस चीज को नए तरीके से पेश करें देखो सिंपल सी एक चीज बताती हूं मैं आपको आपने अपने घर में मम्मी के हाथ की वही दाल मखानी कितनी बार खाई होगी अलग-अलग रेस्टोरेंट्स में जाके थोड़ा थोड़ा पेश करने का तरीका चेंज हो जाता है और वही दाल मखानी आप खा कर आते हैं डाल तो वही है मक्षन वही है ठीक है तो आप यह मान के चलिए कि जितनी भी चीजें न वह निकली तो हमारे ही यहां से हैं और मैं इस पर दावे से बोल सकती हूं कि सब कुछ सब कुछ सब कुछ भारत ने दिया है और लोग पैकेजिंग अलग करके बेच रहे हैं और तो सुच वर्ड जल्दी से आप मुझे बता दीजे देखे और अलग-अलग की जैसे सुच वर्ड मैं आपको बताते हैं सुच वर्ड ना ऐसे हमारे वैदिक सुच वर्ड हम ऐसे यूज नहीं कर सकते हैं उसको हमको थोड़ा सा देखना पड़ता है कैलकुलेट करना सकते हैं क्योंकि हमारे एक एक अक्षर से चीजे बन भी सकती हैं और बिगड़ भी सकती हैं अक्षे पातर को आप ऐसे यूज कर सकते हैं कि लाल रंग के पैन से आप वाइट पेपर पे अक्षे पातरम लिखेंगे और जैसे सब्पोस कर ये लव रिलेशन्शिप में आप रेड कलर के कपड़े में बांध कर अपने पास रख लेंगे ठीक है अगर आपको मनी वाइस प्रॉब्लम आ रही है तो आप अक्षे पातरम लिखेंगे और आप लिखेंगे 8-1-2-1 अगें विद रेड पेन ठीक है इसको फोल्ड करके आप अपने पास किसी जार में जालके और उस जार के अंदर आप दो या पांच सिक्के जरूर डाल देंगे और इसको आप अपनी तीजोरी में रख देंगे तो यह हमेशा भरा रहेगा अक्षे पातरम का एक और बहुत अच्छा आपको मैं एक चीज बताती हूं एक बनता है कुबेर कलश कुबेर कलश स्पैशल तरीका होता है इसके बनने का और एक बनता है मंगल का लश को दो चीजे बनती हैं ये मंतरों से सिथ होती हैं और इसके अंदर भोज पत्रपर अनार की कलम से केसर और चंदन से अक्षे पात्रम लिखा जाता है तो जिन आप परक्ष्यार इत्य और मेर देवी का एक मंतर लिखा जाता है और इसको उस कलश spokes के अंदर डाल कर इसको आपत्र ले कर Gold दैरेक्शन ओर छोटा मोटा है हम भी राउप्स हम रात वी चलता हैं हम उसी में खुश हूं कि हमारी हर चीजनी बल देती है और हमारी चीजें तेम्प्रारिश नहीं है कि आपको दो महीने काम कर गई फिर हट गई फिर कुछ हुआ फिर हट गई ऐसे नहीं होता हमारी जो चीजें है वो लॉंग लास्टिंग है जन्नेटर है जब तक नहीं होगा तब तक नहीं होगा लेगे जब लॉन हो गया फिर देखो चमक अच्छा मैं अब एक सबसे बड़ा कोश्चिन जो है हम उपर बात करी थी जी तो अब लोगों ने मेरा जीना हराम कर रखा है कि हम लाइफ कब करने वाले है उस सवाल का जवाब और उसकी रेमेडी भी आप मुझे बता दो बहुत जल्दी करने वाले हैं हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं लेकिन क्या होता है देखे मैं आपको भी म करने के लिए चाहिए तो आप लोगों के ही लिए हम लोगों ने इस्पेशली वो पूरा स्टूडियो तैयार किया है क्योंकि हम इत्ती लाइट्स में आपकी पास्ट लाइफ नहीं गर सकते हैं और अभी मैं और तरुन यही बात कर रहे थे कि हम इस चीज के लिए कुछ फॉर्म्स रजिस्टर कराएंगे और फिर हम उसमें देखेंगे कि कौन बहुत जल्दी चला जाता है क्योंकि कई कई बार क्या होता है पास्ट लाइफ के लिए हमें दो तीन चार पांच सेशन करने करके लिआ लगे वाला उस लीएकल पर किया सप сторड़ सीज के पिले इस में जसे करने जबकरांगे तो हम omu बहुत जल्दी समगों सिर्फ जञेंड़ा कई उसमें और अप में से बहुत सारी लोग ऐसे आएंगेस करा चाहिए डिया वो नहीं ले जाओंगी, I'm sorry मैं ये भी बोलना चाहूंगा कि जस्ट विकॉज आपको ट्राय करना है वैसा मत कि लिए, ट्राय नहीं करूंगी मैं किसी के, मैं किसी के पास्ट करमास को ऐसे नहीं छेडूंगी किसी को वाके में जरूरत हो जिसकी लाइफ में बहुत प्राब्लम चल रही हो, प्लीज वो ही लोग अपना नाम सजेस्ट करें प्राब्लम चल रही हो और फिर उसमें से भी मैं निकालूंगी कि सच में जैन्वनली ये चीज आपके पास्ट लाइफ से है भी कनेक्टेड या नहीं है कभी हो सकता है को कुण्डली दोश हो कोई हाँ तो हम यही कोशिश कर रहे है कि साल में हर महीने हम एक पास्ट लाइफ करें और आपी लोगों को बुलाएंगे आपी लोगों के लिए करेंगे लेकिन हमारी भी उसके अंदर कुछ चीज़े है जो हमें तcious करनी पड़ेंगी मजाक नहीं होती यह चीज़ें और किसी के जिंदगी के साथ मैं तो नहीं खेल पाऊंगी ठाकर जी के होते हुए यह काम तो मैं नहीं कर सकती कि मैं कुछ अपनी प्रसिद्धी के लिए अपने नाम के लिए कोई गलत काम करूं तो definitely करेंगे लेकिन थोड़ा सा उसके लिए आपको भी हमें corporate करना पड़ेगा Thank you so much मैम आपने clear कर दिया हमें ये podcast जब आएगा तो लोग थोड़ा मेरा पीछा कम करेंगे नहीं नहीं हम ज़रूर करेंगे हमें करना भी है क्योंकि हमें ये भी एक चीज़ सबको दिखानी है तरुन की इन चीज़ों का भी बहुत प्रभाव आता है क्योंकि और ये बहुत सारी लोग बोल भी रहे हैं कि एसा थोड़ी होता है अच्छा ऐसा नहीं होता तो फिर आप ही एक जब तक किसी चीज का अनुभव नहीं कर रहें तब तक आप उस पर उंगली उठाई नहीं सकते हैं और यहां हम जिन लोगों को बुलाईंगे भी जिन लोगों के साथ हम करेंगे भी आप उनके अनुभव जब सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि सच में होता है कि नहीं होता है, तो अब यह तो हमको एपिसोड और छोटा करना पड़ेगा, क्योंकि मैं तो आपके साथ बात और दो घंटे करता रहो, और दो घंटे करता रहो, तो चलता है रहेगा, एक डिमांड और आ रही है, कि सर को भी ले कि आई है आपके साथ, तो next podcast सर के साथ कर पका, क्योंकि उनकी जो कहानिया है, मुझे लगता है, वो और अलग लेवल की होंगी, हाँ, सर आपको कुछ देंगे, तो उनके साथ आप बिल्कुल करिएगा, हम next time उनके साथ, तैंक यू सो मच, और मतलब आपने मुझे यहां बुनाया, मंदिर के आगे बैठ के, हम दो ने podcast किया, उनकी दुष्टी अंपर पड़ी तो हो सकता है, कि अब ये हमारे लिए भी बहुत अच्छा हो, आगे चलके, ऐसा कहते हैं ना कि उनकी किरपा के बिणा, उनकी मर्जी के बिना कुछ होता नही है, तो शायद ये उनकी ही मर्जी है, गाप असमेशा ऐसा सोचती थी तरुन, कि मेरे ठाको जी के अंदर बहुत ताकत है, मतलब मेरे मैं इसलिए word यूझ करती हूँ, कि मैं उनसे बहुत connected ह तो आप प्लीज उसको पर्सनल ही मत लीजेगा तो में को ऐसा लगता तो मेरे टाकुर जी के अंदर बहुत ताकत है और वो बहुत कुछ करने के लिए सज है, सक्षम है तो मेरे टाकुर जी ऐसे छुपके क्यों रहते हैं वो सामने क्यों नहीं आते अब मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद वो टाइम आ गया है कि ठाकुर जी अब खुद अपनी स्वेक्षा से चाते हैं कि मैं आऊं सामने तो इसी लिए शायद ये बार-बार-बार-बार उनके सामने और उनके समक्षी चीजे हो रही है ठीक है? अच्छी बात सब्सक्राइब करना मत भूलेगा प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजे बहुत सारे लोग लगते हैं बहुत मेहनत लगती है एक पॉडकास को बनाने में शेयर करना मत भूले क्योंकि ये जो नॉलेज है ये अंटिल अल्लेस आप लोग किसी और के साथ शेयर नहीं करेंगे तो हमारा एक जो उद्धेश्य है वो थोड़ा सा सफल नहीं हो पाता है प्लीज शेयर कीजे लाइक कीजे मैं की मैं डिटेल्स जरूर अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स है आपको कुछ कॉंटैक्ट करना है मैं के साथ तो आप कर सकते हैं थेंक्यू सो मच और कीप वाचेगी रादे कृष्ण